नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे प्लाज्मा टॉप ट्वेंटी महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Easy Naukri चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, रक्त का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा है? तो फ्रेंड ये आमतौर पर क्वेश्चन बनता है प्लाज्मा Gk से, तो इसका जो सही आंसर है वो है प्लाज्मा। प्लाज्मा ही रक्त का, ब्लड का सबसे बड़ा हिस्सा होता है, लगभग पचपन परसेंट होता है प्लाज्मा रक्त में। और फ्रेंड बता दूं, रक्त जो है तरल और ठोस से बना है और तरल भाग को ही प्लाज्मा के रूप में ही जाना जाता है। और फ्रेंड बता दूं, जो पानी, नमक और प्रोटीन से बना होता है। रक्त के ठोस भाग में ही लाल रक्त कोशिकाएं, श्वेत रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट भी मौजूद होते हैं। तो रक्त का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा होता है? प्लाज्मा, जो कि करीब पचपन परसेंट होता है रक्त में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन टू। तो फ्रेंड प्लाज्मा थेरेपी के टेस्ट का नाम क्या है या प्लाज्मा थेरेपी किस रूप में जानी जाती है, यह आमतौर पर पूछा जाता है क्वेश्चन। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है friend B, convalescent plasma therapy. आप देख सकते हैं इंग्लिश में भी कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी कहते हैं इसे, प्लाज्मा थेरेपी को, ठीक है। प्लाज्मा थेरेपी को फ्रेंड्स क्या कहा जाता है? कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी, याद कर लीजिए, एग्जाम में पूछा जाएगा। और इसे बेसिकली सीपीटी के नाम से भी जाना जाता है और कोविड नाइन्टीन का इससे संभावित इलाज भी हो सकता है और किया भी जा रहा है, याद रखिएगा। इसका नाम है कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी, सीपीटी, अगर हम शॉर्ट में कहते हैं सीपीटी, ठीक है। इसे याद रखिएगा, ये पूछा जाएगा जरूर एग्जाम में। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें रक्त या प्लाज्मा का तरल भाग रक्त कोशिकाओं से अलग कर लेता है? बेसिकली जो रक्त में से प्लाज्मा निकाला जाता है तो उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? उसे कहा जाता है प्लाज्मा फेरेसिस। याद कर लीजिए इसे, ये पूछा जाएगा एग्जाम में। प्लाज्मा फेरेसिस कहा जाता है। इसमें वह प्रक्रिया है जिसमें रक्त या प्लाज्मा के तरल भाग को रक्त कोशिकाओं से अलग किया जाता है और प्लाज्मा फेरेसिस के रूप में इसे जाना जाता है। और शेष जो रक्त कोशिकाएं और अन्य रक्त घटकों को सेलाइन सॉल्यूशन के साथ एक व्यक्ति के शरीर में वापस भेज दिया जाता है। तो बेसिकली इसे कहते हैं प्लाज्मा फेरेसिस। ये याद रखना, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन फोर है, अभी मैंने पहले क्वेश्चन में ही आपको बताया मानव शरीर के रक्त में कितने प्रतिशत प्लाज्मा होता है। तो फ्रेंड बेसिकली पचपन परसेंट प्लाज्मा पाया जाता है मानव के ब्लड में, ठीक है, ये याद कर लीजिए। और आपको बता दूं, ब्लड जो है बेसिकली तरल और ठोस से बना हुआ होता है और तरल भाग को ही प्लाज्मा के रूप में जाना जाता है। ये फ्रेंड्स करीब पचपन परसेंट होता है मानव ब्लड में, और जो कि पानी, नमक और प्रोटीन से बना होता है। आधे से अधिक भाग जो है रक्त प्लाज्मा का ही होता है, ठीक है। आधे से ब्लड का जो आधे से अधिक भाग होता है वो फ्रेंड उसमें प्लाज्मा ही मौजूद होता है, लगभग पचपन परसेंट ये मौजूद होता है, ठीक है। और रक्त के जो ठोस भाग में होते हैं वो लाल रक्त कोशिकाएं या ऐसे कहते हैं आरबीसी होते हैं, डब्ल्यूबीसी होती हैं और प्लेटलेट्स भी मौजूद होती हैं। तो याद कर लीजिए पचपन परसेंट होता है।
पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, प्लाज्मा थेरेपी का उपयोग अन्य श्वसन संक्रमणों के कई प्रकोप में किया गया है, तो उन प्रकोपों का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स प्लाज्मा थेरेपी का यूज़ हर क्षेत्र में किया जाता है, जैसे कुछ और भी वायरस हैं और इन्फ्लुएंजा भी है तो उनके क्षेत्र में भी किया गया है। तो फ्रेंड बेसिकली इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी, यानी कि सार्स कोव वन में H one N one, H one N one को इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं, ये जरूर याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आमतौर पे H one N M N N one को क्या कहा जाता है, तो इन्फ्लुएंजा कहा जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। और जो आदि श्वसन संबंधी जो संक्रमण है उनमें से सीपीटी का उपयोग किया जाता है, ठीक है, सीपीटी का उपयोग किया जाता है प्लाज्मा थेरेपी में, ये टेस्ट होता है सीपीटी, याद रखिएगा, अभी मैंने बताया ऊपर क्वेश्चन में। चलिए छठा क्वेश्चन देख लेते हैं। छठा क्वेश्चन है, प्लाज्मा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो दोस्तों ये जो ए बी सी तीनों ही ऑप्शन है ये सारे ही सही हैं, मैं पढ़ देता हूँ। प्ला, जो प्लाज्मा होता है वो शरीर में एक भाग से दूसरे भाग में विघटित पदार्थों को पहुंचाता है, बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन है, प्लाज्मा के प्रोटीन में रोग या संक्रमण के खिलाफ शरीर की रक्षा प्रणाली की सहायता के लिए एंटीबॉडी शामिल है, ये भी सही है। और प्लाज्मा में अमीनो एसिड, कार्बनिक अम्ल, विटामिन, पिगमेंट्स और एंजाइम जैसे अन्य पदार्थों के कुछ ट्रेसेस भी होते हैं, ये भी सही है। तो इसके जो तीनों ऑप्शन है ऊपर के सारे सही हैं प्लाज्मा के बारे में। सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं, रक्त प्लाज्मा की खोज किसने की? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रेंड, ब्लड प्लाज्मा की। तो फ्रेंड्स ये करी थी चार्ल्स रिचर्ड ड्रू ने, और ये फ्रेंड बेसिकली जो साइंटिस्ट थे चार्ल्स रिचर्ड ड्रू, उनका नाम याद रखिएगा, इन्होंने ब्लड प्लाज्मा की खोज की और ये वॉशिंगटन में पैदा हुए थे, यानी कि यूएसए के साइंटिस्ट थे। और ये बेसिकली जो जाने जाते हैं ब्लड बैंकिंग के लिए जाने जाते हैं और ब्लड ट्रांसफ्यूज़न के लिए भी जाने जाते हैं। तो चार्ल्स रिचर्ड ड्रू इनका नाम था, इन्होंने रक्त प्लाज्मा की खोज की थी। आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं, प्लाज्मा थेरेपी की खोज किसने की? तो ये काफ़ी आमतौर पर पूछा जाता है, प्लाज्मा थेरेपी, प्लाज्मा की खोज रिचर्ड ड्रू ने कर दी थी, चार्ल्स रिचर्ड ड्रू ने, ऊपर मैंने बताया था, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। लेकिन यहाँ बात आ रही है प्लाज्मा थेरेपी की, तो प्लाज्मा थेरेपी की जो खोज करी थी वो वान बेहिंग और कित्सासो कित सातो ने, यानी कि बी और सी जो दोनों ऑप्शन है ना, उन्होंने की थी, ये जरूर याद रखिएगा, प्लाज्मा थेरेपी की इन्होंने खोज की थी, ठीक है। आठवां क्वेश्चन, नवा क्वेश्चन देख लेते हैं। नवा क्वेश्चन है, उन घटकों का नाम क्या है जो प्लाज्मा में पाए जाते हैं? तो फ्रेंड उन घटकों का जो नाम है वो प्रोटीन, गैस, पोषक तत्व, ये सारे ही पाए जाते हैं इन घटक प्लाज्मा में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्रोटीन, गैसें, पोषक तत्व भी होते हैं, तो ये सारे ही प्लाज्मा के घटक हैं और ये पाए जाते हैं प्लाज्मा में। दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, लाल रक्त कोशिकाओं या आरबीसी को किस रूप में भी जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसे जाना जाता है एथ्रीसोसाइट, एरिथ्रोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है। और ये आरबीसी को एरिथ्रोसाइट्स के रूप में भी जाना जाता है। और जो वाइट ब्लड सेल है वो भी मैं बता दूं, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी को तो आपने कह दिया एरिथ्रोसाइट्स, ठीक है, डब्ल्यूबीसी को क्या कहेंगे तो उसे कहेंगे ल्यूकोसाइट, ठीक है, ये भी आपको याद रखना पूछा जा सकता है। ग्यारहवां क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है प्लेटलेट्स को और किस नाम से जाना जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड प्लेटलेट्स को जाना जाता है थ्रोम्बोसाइटस, इंपॉर्टेंट है, थ्रोम्बोसाइटस के नाम से जाना जाता है प्लेटलेट्स को। और फ्रेंड्स इसका जो निर्माण है वो अस्थि मज्जा से उत्पादित विशेष रक्त कोशिकाओं से है, ठीक है। ये कहाँ से उत्पादित होता है, ये बोन मेरो से, ठीक है, याद रखिएगा। और इसका जो नाम है थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है। बारहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, आरबीसी के बारे में कुछ विशेष कथन देख लेते हैं। तो आरबीसी के बारे में इनमें से क्या सही है, तो इसके फ्रेंड बेसिकली चारों ही सही हैं, तीनों ही सही हैं। मैं पढ़ देता हूँ। लाल रक्त कोशिकाएं फेफड़ों से ऑक्सीजन को शरीर के सभी कोशिकाओं तक पहुँचाता है और इसमें हीमोग्लोबिन नामक वर्णक होता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आरबीसी में नाभिक का अभाव होता है, ये जरूरी याद रखिएगा। न्यूक्लियस जो होता है वो नहीं होता ला, लाल रक्त कोशिकाओं में। यूजुअली पूछ लिया जाता है क्या नाभिक होता है आरबीसी में, तो नहीं होता, ठीक है, ये जरूरी याद। इसके चारों ही ऑप्शन सही हैं। तेरहवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रक्त द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है, तो इसके जो सही ऑप्शन है वो चारों ये तीनों ही हैं, यानी कि फेफड़ों और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैसें होती हैं और यकृत या गुर्दे द्वारा डिटॉक्सी या हटाए जाने वाले अपशिष्ट उत्पाद, यानी डिटॉक्सीफाई को कहते हैं, हटाए जाने वाले अपशिष्ट उत्पाद कहते हैं, और पाचन क्रिया से पोषक तत्व। तो फ्रेंड्स ये जो रक्त द्वारा ये ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, ये इसके सारे ही ऑप्शन सही हैं। अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्लाज्मा थेरेपी थेरेपी से, क्योंकि करंट में चल रहा है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्लाज्मा थेरेपी के बारे में कथन सही है कौन सा है, तो पढ़ते हैं पहला ऑप्शन। प्लाज्मा थेरेपी में एक स्वस्थ हुए व्यक्ति के रक्त का उपयोग अन्य बीमार लोगों के इलाज के लिए किया जाता है क्योंकि यह एंटी एंटीबॉडी में समर्थ है। बिल्कुल सही है फ्रेंड, जो आ, कोरोना वायरस से ठीक हो गए जिन्हें चौदह दिन हो चुके हैं फ्रेंड, उसकी प्लाज्मा लिया जाता है और फ्रेंड उसकी एंटीबॉडी अच्छी थी इसलिए वो ठीक हुआ और उसकी एंटीबॉडी प्लाज्मा में आएगी तो उससे दूसरे व्यक्ति को भी ठीक होने में मदद मिलेगी, तो बिल्कुल सही है। बी देख लेते हैं कि कॉन्वेसेलेंट प्लाज्मा, जो अभी मैंने बताया था सीपीटी टेस्ट, कोविड 19 से स्वस्थ हुए मरीजों से रक्त का तरल हिस्सा यानी कि रक्त का तरल हिस्सा यानी कि ब्लड निकाला जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन देख लेते हैं, प्लाज्मा थेरेपी के पीछे आइडिया यह है कि जो मरीज वायरस से लड़ने में कामयाब हुए हैं उनके द्वारा उत्पादित एंटीबायोटिक उन लोगों की प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देगी जो गंभीर रूप से बीमार हैं या कोविड नाइन्टीन से लड़ रहे हैं, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि इसके ऑप्शन तीनों ही सही हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, सर्वप्रथम प्लाज्मा बैंक की स्थापना किस अस्पताल में की गई? फ्रेंड स्टैटिक Gk के साथ साथ हमने इस वीडियो में करंट अफेयर भी लिया जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड सबसे पहले जो प्लाज्मा बैंक की स्थापना की गई Ilbs हॉस्पिटल यानी कि नई दिल्ली में की गई। Ilbs की जो फुल फॉर्म है institute of liver and biliary science, ठीक है, यकृत और पित्त विज्ञान स्थित है, जो हॉस्पिटल है Ilbs institute of liver biliary science इसका नाम है और यहीं पहली सर्वप्रथम अरविंद केजरीवाल द्वारा यहाँ प्लाज्मा बैंक की स्थापना की गई, याद रखेगा। और इसके अलावा अन्य राज्यों में भी हो चुकी है। अभी फ्रेंड उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने भी स्थापना कर दी है प्लाज्मा बैंक की राज्य में और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने भी कर दी थी। लेकिन बात यह आती है सर्वप्रथम प्लाज्मा बैंक की स्थापना किस अस्पताल में हुई है, तो Ilbs अस्पताल में हुई है, ये जरूर याद रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सोलहवां सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने प्लाज्मा डोनेशन अभियान चलाया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये चलाया स्वास्थ्य मंत्रालय ने, यानी कि स्वास्थ्य मंत्रालय किसके पास है अभी, तो डॉक्टर हर्षवर्धन के पास है, उन्होंने ही अभी प्लाज्मा डोनेशन अभियान चलाया है। डॉक्टर हर्षवर्धन की मैं बात करूं तो ये अभी फ्रेंड्स स्वास्थ्य मंत्री हैं और उसके साथ साथ ये friend ministry of earth science भी है, यानी कि पृथ्वी विज्ञान के भी मंत्री हैं, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इनके पास, और ये friends ministry of science and technology के भी मिनिस्टर हैं, ये जरूर याद रखना। और इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है, लोकसभा क्षेत्र है, वो आते हैं फ्रेंड्स ये चांदनी चौक से, दिल्ली के चांदनी चौक से आते हैं, याद रखें, वहीं से ये चुनाव जीत के आए हैं। सत्रहवें क्वेश्चन की मैं बात करूं, प्लाज्मा को लेकर प्रोजेक्ट प्लेटिना किस राज्य ने चलाया? तो हाल ही में ये चलाया महाराष्ट्र सरकार ने। महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं वो है उद्धव ठाकरे और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है भगत सिंह कोश्यारी, याद रखिएगा। और अभी प्लाज्मा को लेकर महाराष्ट्र सरकार ने प्रोजेक्ट प्लेटिना राज्य में चलाया गया है, ये जरूर याद रखना, महाराष्ट्र ने चलाया। सत्रहवां क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, एक स्वस्थ व्यक्ति में कितने लीटर रक्त होता है? तो कितने लीटर रक्त होता है, बेसिकली जो शरीर में होता है ना वो पाँच से साढ़े पाँच लीटर तक रक्त होता है, ये जरूर याद रखिएगा। और ये मानव शरीर का जो वजन है वो उसका आठ परसेंट होता है, ये जरूर याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। और जो एवरेज में देखूँ तो पाँच से साढ़े पाँच लीटर मनुष्य में रक्त होता है और शरीर के जो भार का आठ परसेंट होता है ये, ठीक है, शरीर के वजन का लगभग ये आठ परसेंट बनाता है, ये जरूर याद रख लेना। अठारहवें क्वेश्चन की मैं बात करूँ, अठारहवें क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाएं आरबीसी का निर्माण कितने दिनों में हो जाता है? तो फ्रेंड ये होता है 120 दिनों में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी गया कई बार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उन्नीसवां, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो ये की थी विलियम हार्वे ने, याद रखिएगा, विलियम हार्वे ने की थी और कार्ल लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी, ठीक है। और इसका जो सही आंसर था वो ए था। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस वीडियो का, काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, कोरोना वायरस किस प्रकार का वायरस है, ये आमतौर पर पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तो फ्रेंड कोरोना वायरस जो है वो आरएनए वायरस है, ठीक है, डीएनए वायरस नहीं है, कंफ्यूज मत हो जाना, वायरस तो है लेकिन कौन सा है, तो आरएनए वायरस है, राइबो न्यूक्लिक एसिड वायरस है, ठीक है, याद रखिएगा। तो फ्रेंड ये थे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन प्लाज्मा से, जिसमें हमने स्टेटिक Gk भी कवर किए, साथ में साथ करंट अफेयर Gk भी कवर किए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और Easy Naukri चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा विद बेल आइकॉन, ताकि आगे हमारे जो भी नए वीडियो आएँ वो आप देख पाएँ। और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा ले सकें। चलिए मिलता हूँ मैं अगले वीडियो के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।